Hello students, welcome to JEI online classes. Students, आज 9 अगस्त 2020 को हम फिर आपके सामने कुछ Current Affairs के मोस्ट क्वेश्चन लेके आए हैं जो सभी एग्जाम की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। स्टूडेंट्स, नो, जो नए व्यूवर्स हैं वो एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर लें तथा आपको वीडियो कैसा लगा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। तो स्टूडेंट्स, आज हम चलते हैं पहले प्रश्न पे। वह संवैधानिक निकाय संशोधन जिसके तहत रियासतों के शाही परिवारों के भुगतान प्रिवी पर्स को समाप्त कर दिया गया। स्टूडेंट, वह संवैधानिक संशोधन जिसके तहत रियासती, रियासतों के शाही परिवारों के भुगतान यानी प्रिवी पर्स को समाप्त कर दिया गया। स्टूडेंट, वो कौन सा संविधान संशोधन है जिसके तहत जो शाही परिवार थे, राजघराने थे, उनके सदस्यों को भुगतान किया जाता था, जिसे प्रिवी पर्स बोलते थे, उसको समाप्त कर दिया। पंद्रहवें संविधान संशोधन, अठारहवें संविधान संशोधन, उन्नीसवें संविधान संशोधन या छब्बीसवें संविधान संशोधन। तो स्टूडेंट्स, क्या हो जाएगा इसका आंसर? ये प्रिवी पर्स समाप्त किया था छब्बीसवें संविधान संशोधन में। किसमें किया गया था स्टूडेंट्स? छब्बीसवें संविधान संशोधन में। देखो इसके बारे में क्या फैक्ट है। प्रिवी पर्स स्वतंत्रता के बाद वर्ष 1950 में भारत के साथ एकीकृत रहने के लिए रियासतों के शाही परिवारों द्वारा भुगतान किया गया था या भुगतान था। इस व्यवस्था को ब्रिटेन के राजभत्ते यानी प्रिवी पर्स की व्यवस्था के आधार पर पारित किया गया था। इस व्यवस्था को वर्ष 1971 में छब्बीसवें संविधान संशोधन द्वारा तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी द्वारा समाप्त कर दिया गया। इसी के साथ अगले क्वेश्चन पे देखो स्टूडेंट्स, केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा किन इकाइयों की लागत निर्धारण हेतु संशोधन मूल्य निर्धारण योजना तृतीय में स्पष्टता को स्वी-, को स्वीकृति प्रदान की? केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा किन इकाइयों की लागत निर्धारण हेतु संशोधन मूल्य निर्धारण योजना तृतीय में स्पष्टता को स्वीकृति प्रदान की? Question mark. A urea, B पशु चाटा, सी सीमेंट और डी वस्त्र उद्योग। तो किसमें की स्टूडेंट्स? यूरिया, पशु चाटा, सीमेंट, वस्त्र उद्योग।
तो स्टूडेंट्स ये की गई है यूरिया के अंदर, यूरिया निर्माण में। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए यूरिया। देखो इसके बारे में, संशोधित निर्धारण संशोधित मूल्य निर्धारण योजना तृतीय को वर्ष 2014 में जारी किया गया था। इस योजना का उद्देश्य घरेलू यूरिया निर्माताओं को प्रोत्साहन प्रदान कर यूरिया उत्पादन क्षेत्र में निवेश को प्रोत्साहित करना है। हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने यूरिया इकाई के लिए संशोधित मूल्य निर्धारण योजना थर्ड में व्याप्त अस्पष्टता को दूर करने के लिए संशोधित प्रावधानों को सहमति प्रदान की है। इसी के साथ अगले क्वेश्चन पे चलते हैं स्टूडेंट्स। अलग अलग मंत्रालयों की अनुदान मांगों को एक साथ रख पारित करने की व्यवस्था कहलाती है। अलग अलग मंत्रालयों की अनुदान मांगों को एक साथ पारित करने की व्यवस्था क्या कहलाती है स्टूडेंट्स? जो सभी अनुदान मांगे होती हैं उनको एक साथ रख पारित करने की व्यवस्था है, उसका क्या नाम होगा स्टूडेंट्स? ए गिलोटिन, बी विनियोग, सी सामुदायिक प्रसारण और डी लॉकडाउन। गिलोटिन, विनियोग, सामुदायिक प्रसारण, लॉकडाउन। क्या होगी स्टूडेंट्स? ये व्यवस्था होती है, इस व्यवस्था को कहते हैं गिलोटिन व्यवस्था। कौन सी व्यवस्था कहते हैं स्टूडेंट्स? गिलोटिन व्यवस्था। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो गया ए गिलोटिन। इसी के साथ अगले क्वेश्चन पे चलते हैं स्टूडेंट्स। भारत का प्रथम स्नो लेपर्ड यानी हिम तेंदुआ संरक्षण केंद्र विकसित किया जाएगा। स्टूडेंट्स ये कहाँ किया जाएगा? स्नो लेपर्ड यानी हिम तेंदुआ संरक्षण केंद्र कहाँ विकसित किया जाएगा? A Himachal Pradesh, B Assam, C Uttarakhand और डी मिजोरम। अभी हाल ही में घोषणा हुई है स्नो लेपर्ड संरक्षण केंद्र यानी हिम तेंदुआ संरक्षण केंद्र कहाँ विकसित किया जाएगा? Himachal Pradesh, B Assam, C Uttarakhand और डी मिजोरम। तो स्टूडेंट्स ये किया जाएगा उत्तराखंड में। कहाँ किया जाएगा स्टूडेंट्स? उत्तराखंड में किया जाएगा, जहाँ उत्तराखंड में उत्तरकाशी जिले में। इसी के साथ स्टूडेंट्स अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। आंध्र प्रदेश सरकार द्वारा प्रारंभ वाई एस आर सीयूत योजना का संबंध है किससे है स्टूडेंट्स? वाई एस आर सीयूत योजना कौन सी योजना है स्टूडेंट्स? वाई एस आर सीयूत योजना का संबंध किससे है? ए बालिका शिक्षा, बी महिला सशक्तिकरण, सी गरीबी उन्मूलन और डी स्वरोजगार।
तो कौन सी योजना है स्टूडेंट्स? वाई एस आर स्यूत योजना का संबंध किससे है? बालिका शिक्षा, बी महिला सशक्तिकरण, सी गरीबी उन्मूलन और डी स्वरोजगार। तो स्टूडेंट्स ये जो योजना है ये किससे संबंधित है? महिला सशक्तिकरण से। किससे है? महिला सशक्तिकरण से। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो गया बी, महिला सशक्तिकरण। देखो इसके बारे में क्या है, 12 अगस्त 2020 को आंध्र प्रदेश सरकार द्वारा वाई एस आर स्यूत योजना प्रारंभ की जाएगी, जो अभी 12 अगस्त गई है, इससे की गई की जाएगी, जिसका उद्देश्य अल्पसंख्यक जातियों की महिलाओं को सशक्त बनाना है। ये योजना महिलाओं को पचहत्तर हज़ार रुपये का वित्तीय लाभ प्रदान करेगी, जो 45 से 60 वर्ष की आयु के अंतर्गत आती है स्टूडेंट। इसी के साथ अगली, अगले क्वेश्चन पे देखो, भारत की पहली मोबाइल आरटीपीसीआर लैब सेवा प्रारंभ की गई है। भारत की पहली मोबाइल आरटीपीसीआर लैब सेवा, मोबाइल आरटीपीसीआर लैब सेवा प्रारंभ की गई। A Maharashtra, B Andhra Pradesh, C Karnataka और D Tamil Nadu. A Maharashtra, B Andhra Pradesh, C Karnataka और डी तमिलनाडु। तो स्टूडेंट्स कहाँ की गई है ये? ये की गई है स्टूडेंट्स कर्नाटक राज्य में। कर्नाटक राज्य में ये लैब स्टूडेंट्स, इस लैब का जो विकास है वो विकसित किया गया है, इसको भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु द्वारा किया गया है। भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु द्वारा इस लैब को विकसित किया गया है स्टूडेंट्स। और इसका उपयोग, जो मेन उपयोग है वो कोरोना के परीक्षण से है। और उसके अलावा कोरोना के अलावा किसका परीक्षण किया जाएगा यहाँ? एच सी वी, कौन से रोग? एच सी वी। कोरोना के अलावा H C V, H one N one, क्षय रोग जिसे हम टी बी भी कहते हैं स्टूडेंट्स, और एच आई वी और एच पी वी, इन रोगों की भी जांच की जाएगी स्टूडेंट्स। कौन कौन से? H C V, N one, H one, T B, H I V और एच पी वी रोगों की भी जांच की जाएगी। और मेन इसका क्या है? कोरोना का परीक्षण करना, और कोरोना का परीक्षण भी किया जाएगा स्टूडेंट्स। इसी के साथ अगले क्वेश्चन पे चलते हैं।
परमाणु हथियारों के उपयोग के संबंध में अमेरिका द्वारा किस देश के साथ क्यूबेक समझौता हस्ताक्षर किए? क्यूबेक हस्ताक्षर समझौता किए। A Germany, B Britain, C Belgium और डी रूस। तो क्यूबेक समझौता किन दो देशों के बीच में हुआ? एक का तो दिया हुआ है स्टूडेंट्स अमेरिका, और दूसरा देश A Germany, B Britain, C Belgium और डी रूस। तो क्या होगा स्टूडेंट्स? तो स्टूडेंट्स क्यूबेक समझौता था वो अमेरिका और ब्रिटेन के मध्य हुआ। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो गया? बी ब्रिटेन। स्टूडेंट्स ये समझौता जो क्यूबेक समझौता है उन्नीस सौ तैंतालीस के अंदर अमेरिका और ब्रिटेन के मध्य हुआ था। ये समझौता था वो था कि परमाणु हमला किसी भी देश पर नहीं किया जाएगा, परमाणु का शांति के लिए प्रसार किया जाएगा। और अभी हाल ही में क्यों सुर्खियों में आया? क्योंकि जापान के अंदर हिरोशिमा और नागासाकी में जो 6 अगस्त को वहाँ जो हमला हुआ था उसकी पचहत्तरवीं वर्षगांठ मनाई गई। तो उस वर्षगांठ के बाद उस हमले से आहत होकर अमेरिका और ब्रिटेन ने ये क्यूबेक समझौता किया था। इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो गया? क्यूबेक समझौता अमेरिका और ब्रिटेन में हुआ, इसका कारण इसमें आंसर का क्वेश्चन हो गया बी ब्रिटेन। इसी के साथ स्टूडेंट्स अगला राष्ट्रीय हथकरघा दिवस प्रतिवर्ष आयोजित किया जाता है। स्टूडेंट राष्ट्रीय हथकरघा दिवस प्रतिवर्ष आयोजित किया जाता है 7 अगस्त, 8 अगस्त, 9 अगस्त और 6 अगस्त। तो कब किया जाता है? 7 अगस्त, 8 अगस्त, 9 अगस्त, 6 अगस्त। तो स्टूडेंट राष्ट्रीय हथकरघा दिवस जो आयोजित किया जाता है वो 7 अगस्त को किया जाता है। कब किया जाता है? 7 अगस्त को किया जाता है। इसी के साथ अगले क्वेश्चन पे चलते हैं स्टूडेंट्स। वित्त आयोग द्वारा राजकोषीय समेकन यानी एकत्रीकरण ड्राफ्ट तैयार करने के लिए गठित उच्च स्तरीय समिति के अध्यक्ष हैं। वित्त आयोग द्वारा राजकोषीय समेकन एकत्रीकरण ड्राफ्ट तैयार करने के लिए गठित उच्च स्तरीय समिति के अध्यक्ष हैं। कौन है स्टूडेंट्स? राजकोषीय समेकन यानी कि एकत्रीकरण ड्राफ्ट तैयार करने। A N K Singh, B A K Verma, C S N Mathur और D A G Gupta. N K Singh, A K Verma, S N Mathur, A G Gupta.
तो स्टूडेंट्स राजकोषीय समीकरण ड्राफ्ट तैयार करने के अध्यक्ष हैं एन के सिंह। कौन है स्टूडेंट्स? एन के सिंह है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो गया ए, एन के सिंह। इसी के साथ उपकरण व निर्माण हेतु मेडिकल डिवाइस पार्क स्थापित किए जाएंगे। ए ऑप्शन तमिलनाडु और केरल, बी तेलंगाना और आंध्र प्रदेश, सी उपयुक्त दोनों। जो ऑप्शन आए उपयुक्त दोनों, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो स्टूडेंट्स वह राज्य जहाँ चिकित्सा उपकरण व निर्माण हेतु मेडिकल डिवाइस पार्क स्थापित किए जाएंगे, तमिलनाडु और केरल, बी तेलंगाना और आंध्र प्रदेश, सी उपयुक्त दोनों और डी उपयुक्त में से कोई नहीं। तो स्टूडेंट्स मेडिकल डिवाइस पार्क है ये चार राज्यों में किया जा रहा है, स्थापित किए जाएंगे। कहाँ पे? केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना। इन चार राज्यों के अंदर ये मेडिकल डिवाइस पार्क स्थापित किए जाएंगे। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो गया ए और बी दोनों आंसर हो गए। कौन से हो गए? ए और बी। तो इन दोनों से कौन सा आंसर बन रहा है? सी उपयुक्त दोनों। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो गया? सी उपयुक्त दोनों ऑप्शन इसके आंसर हो गए। तो इसका सही करेक्ट आंसर होगा सी उपयुक्त दोनों। स्टूडेंट्स इसी के साथ आज के अपने मोस्ट Current Affairs के सवाल समाप्त होते हैं। इसी के साथ हम नेक्स्ट वीडियो में आपको जल्दी मिलते हैं। और जो नए व्यूवर्स हैं वो एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर लें और आपको वीडियो कैसा लगा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। Thank you.